हलो दोस्तों स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल फैक्ट्री में मेरे सानल में कोई ने वीवर्स है तो सानल को सब्सक्राइब कर ले और अंत तक वीडियो को जरूर देखे रायनो को जब हम अच्छी तढ़ा से नौटिस करते है तो अकसर उनके साथ एक पक्षी होते है रैट बिल्ड अक्सपेकर सर्थिक तढ़ा से वे अकसर रायनो की पीठ पर सहयात्री होते हुए पाये जाते है जो rhino के पीठ से टिक्स या अइन्य प्रसाइस को धून के खाते हैं हाला कि एक नए रिसर्स में ये पाया कि ये oxpecker और rhino के relationship इससे ज़्यादा अधिक intuitive है Loud oxpecker अक्सर alarm के रूप में काम करते हैं अगर ये किसी भी इनसान को notice करता है तो rhino को alert करते है हाला कि oxpecker की ड्रिस्ती तेज होती है और जैसे ही उसे खत्रे का आभास होता है वो जोर से चिलाते हैं और rhino और आस्वास को भी सतर्ट कर देते हैं एक्सपर्स ने ये discover कि जिस rhino के साथ red will oxpecker accompany करते हैं वो rhino जादा detect कर सकते है danger को बिना oxpecker के rhino के तिलना में एक बार बहुमत में देखे जाने वाले black rhinos आजकल population में कम होते जा रहे हैं यहां तक red build oxpecker भी कम होते जा रहे हैं तहने तो ये parasites या ticks cattle में मिलने वाले खाते थे लेकिन आजकल cattle को farmers pesticides से treat करते हैं जिससे pesticides वाले parasites खाने से ये bird जल्द ही मर जाते हैं तो आजकल ये birds mostly black rhinos में चिपके रहते हैं लेकिन ये rhino और oxpecker के जोड़ी इतना effective नहीं होते क्योंकि सिकारी रात के समय सिकार करते है rhino की जब oxpecker एक्टिव नहीं होते ये arrangement सिर्फ दिन के समय की effective है तो दोस्तो आजका वीडियो ये ही तक था आजके ये जांकारी आप लोगों को अच्छे लगे तो like, share और comment box में comment कर दीजिए और जल भी मिलते हैं एक नए वीडियो में और तब तक के लिए stay safe and stay healthy